हाई फ्रेंड्स मैं आवा कत्री आज मैं आपके लिए एक कठेवड़ी डिश लेके आई हूँ हरी तुवेर और मटर की सब्जी जो खाने में थोड़ से स्पाइसी होती है लेकिन बहुत ही टेस्टी होती है अगर आपको पसंद आए तो मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए फ्रेंश और फेमिली में शेयर कीजिए और प्लीज मेरे चैनल को सब्क्राइब कीजिए हरी तुवेर और मटर की सब्जी बनाने के लिए मैंने एक बाउल हरी मटर और तुवेर ली है जो मैंने हाप बाउल कर ली है हाप बाउल मेंने क्रश कर ली है मटर और तुवेर हाप बाउल मेंने टॉमेटो प्यूरी कर ली है फिर कॉरियंडर ली उस है आईल है नॉर्मल म लसंगा पेस्ट आदा चमच हल्दी एक चमच रेड चिली पाउडर और एक चमच दन्या पाउडर नमक आपके स्वाथ के अनुसार लेंगे गरम मसाला हमारा तेल गरम हो चुका है इसमें डालेंगे राई झीर्दी, जिर्फ, झीर्प, ग्लिक्पेस बांक तेका है गरहुट्व, झीर्फ, झीर्फ, ग्रिंटिले, तॉमेटो की प्यूरी, उस एची तरह से मीक्स कर लेंगे, श्लेम मीडियम रखेंगे गेस की, तॉमेटो को अची तरह से पका लेंगे, जब तक वाई जोट जाए, अब इसमें हम डालेंगे हल्डी पाउडर, रेट चिली पाउडर, धनिया पाउडर, सॉल्ट अपनी टेस्ट के अनुसर डालेंगे, यह मिक्स कर लेंगे, अब यह ग्रेवी को हाप पिनिट तक पकाएंगे, फ्लेम मेडियम ही रखेंगे गेस की, अब इसना गरम मसाला हम आदा डाल लेंगे, आदा हम लास्ट में डालेंगे, देखें हमारी ग्रेवी पक चुकी है, फ्लेम इत्दम स्लो कर देंगे गेस की, और हमने जो तूर क्रश किया था वो डालेंगे, इसे एक से दो मिनिट पका लेंगे, और इसमे अपनी जरुत के अनुसार थोड़ी ग्रेवी गाड़ी रखेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे, थोड़ा पानी डालके और फिर इससे मीडे माच कर लेंगे और एक से दो मीट पका लेंगे देखिए ग्रेवी में से ओयल छूट गया है और बस ऐसी थीकने सकनी है हमें अब इसने हम डालेंगे तूर के और मटर के दाने जो मैंने हाप वाइल किये थे इसलिए हम तूर और मटर के दाने डाल कर और इसे पास से साथ में तक पकाएंगे देखिए फ्रेंड्स अब हमाई सबजी पक चुकी है अब इसमें हम बचाओ अगर मसाला डाल देंगे अच्छे से हिला लेंगे मिक्स कर लेंगे उसको कोरियंडर लिव डालेंगे अच्छे कर लेंगे और गेस बन कर देंगे देखिए हमारी तूर और मटर के सबजी रेडी है लीजे फ्रेंड्स रेडी है हमारी एकदम ट्रेडिशनल काठिया वाड़ी हरी मटर और तूर की सबजी ठेंक यू